Welcome my dear student, and as you see that is today's our topic is locomotion and movement in living organism. तो अगर बेसिकली अगर आप बोर्ड की प्रिपरेशन ले रहे हैं तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। और इससे तमाम जुड़ी जानकारियाँ यानी locomotion और मूवमेंट से जुड़ी तमाम तमाम जानकारियाँ आपको मिलेंगी, लेकिन आपको अंत तक बने रहना पड़ेगा वीडियो के। तो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं कि हाउ वी डिफाइन locomotion. तो locomotion क्या है और इसे हम डिफाइन कैसे करते हैं। तो here it is, I have written the process by which the living organism can change the whole body. Listen student, whole body, okay, from one place to other place due to the voluntary movement. एक टर्म आया है voluntary movement of their locomotory organs. तो एक टर्म है लोकोमोटरी ऑर्गन्स। तो चलिए एक एक बात कर लेते हैं, उसके बाद डिफाइन करते हैं। पहला चीज़ जो है होल बॉडी। होल बॉडी मतलब पूरा बॉडी, बॉडी का कोई पार्ट नहीं। होल बॉडी मतलब एज ए होल, मतलब पूरा बॉडी। एक प्लेस से जब मान लीजिए यहाँ पे एक बॉडी है और ये अपने पूरे बॉडी को ए पोजीशन से बी पोजीशन पे ले जा रहा है, ठीक है, तो ये पूरा बॉडी डिस्प्लेस हो रहा है, तो ये होता है। दूसरा चीज़ जो है टर्म है वॉलेंट्री मूवमेंट। तो वॉलेंट्री मूवमेंट मतलब क्या होता है? जो अपनी इच्छा से, मतलब स्वैच्छिक कार्य, जो अपने आप इच्छा से करते हो, जो आपको मजबूर नहीं किया जाता है। जैसे आप फेसबुक चलाते हो, अपने मन से चलाते हो, राइट, कोई आपको ज़बरदस्ती नहीं करता है। ट्विटर है आपका, जो भी है, आप सोशल मीडिया चल करते हो, अपने मन से करते हो, राइट, लेकिन पढ़ना आपको ज़बरदस्ती किया जाता है, समझ में आ रहा है। तो वॉलेंट्री मूवमेंट इसी तरह है कि जिससे आप क्या करते हो, स्वैच्छिक अपने मन से कोई काम जो करते हो उसको वॉलेंट्री मूवमेंट कहते हैं। और तीसरा जो टर्म था वो लोकोमोटरी ऑर्गन। लोकोमोटरी ऑर्गन क्या होता है? वो ऑर्गन जिससे बॉडी को एक जगह से दूसरी जगह प्लेस करने में, ले जाने में उसके हेल्प लगता है। जैसे हमारे पास लेग्स हैं, ठीक है, लेग्स हो गया, एक लेग से ही ना एक चीज़ से दूसरे जगह जाते हैं, तो ये हो गए लोकोमोटरी ऑर्गन्स, जिसके थ्रू हम एक कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे अपने बॉडी को ट्रांसफ़र करता है। तो ये टर्म समझ में आया, whole body, voluntary movement and locomotory organ. तो चलिए अब डिफाइन करते हैं, अब समझ में आएगा। तो क्या होगा, द प्रोसेस बाय विच, तो लोकोमोटरी सॉरी locomotion एक प्रोसेस है जिसके द्वारा कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, चाहे वो यूनिसेलुलर हो या मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, है ना, can change the whole body, पूरे बॉडी को चेंज कर सकता है। कहाँ से? From one place to other place. मतलब Locomotion वो प्रक्रिया है, वो प्रोसेस है जिसके थ्रू एक लिविंग ऑर्गेनिज्म या एक लिविंग बॉडी अपने पूरे होल बॉडी को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे ले जा सकता है। ठीक है, किससे? With the voluntary movement of their locomotory organ, अपने लोकोमोटरी ऑर्गन के स्वैच्छिक मूवमेंट के द्वारा। ठीक है, यानी अपने मन से अपने लोकोमोटरी ऑर्गन को वो मूव करेगा और जिसके थ्रू पूरा लिविंग बॉडी एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे पहुँच जाएगा। ठीक है, तो उस पूरे प्रोसेस को हम नाम देते हैं लोकोमोशंस। I hope आपको समझ में आया होगा। ठीक है, that is the simple way to understood, right. तो that is the definition. If if someone ask you what is locomotion, so here is the definition of locomotion. I hope आपको समझ में आएगा, आ गया होगा। अंडरस्टूड। चलिए तो फिर हम आगे बढ़ते हैं कि कोई भी कार्य जो होता है बच्चों, उसका एक पर्पस रहता है, है ना। आप पढ़ रहे हो, परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, उसका पर्पस क्या है? आपका बोर्ड में अच्छे मार्क्स आए, है ना। तो वैसे जो locomotion होता है लिविंग organism में, उसका भी उद्देश्य रहता है, पर्पस रहता है या कोई इंपॉर्टेंस रहता है, पर्पस और importance. So here I have written, you can see the purpose of locomotion. तो locomotion का मेन पर्पस क्या है? ओके, तो जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पे, टू, आ, बहुत सारे पर्पस हो सकते हैं, बहुत उद्देश्य हो सकते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट, आ, पर्पस locomotion के हैं लिविंग organism में, वो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। As you see, first one, the acquire food, to acquire food, यानी फूड को एक्वायर करने के लिए क्या होता है बच्चों, बहुत समय, अ, जब सर्दियों का मौसम आता है तो ऐसे बहुत सारे रीज़न है अर्थ पे जो ढक जाता है बर्फ़ से ठंडे के मौसम में, या पतझड़ के मौसम में पूरे, अ, पेड़ सूख जाते हैं। तो ऐसे समय में क्या होती है, स्केर्सिटी, मतलब कमी हो जाती है भोजन की। तो पशु हो या पक्षी हो, जो भी हो लिविंग organism, वो क्या करते हैं, उन्हें फूड की स्केर्सिटी हो जाती है, तो उस जगह को छोड़ के वो कहीं दूसरे जगह ट्रा-, शिफ्टेड हो जाते हैं। तो locomotion का पहला और मुख्य उद्देश्य या पर्पस हम कह सकते हैं टू एक्वायर फूड, राइट। दूसरा, इसी तरह से सेकेंड पर्पस जो है वो shelter, for sheltering, for better shelter, मतलब एक जगह से दूसरी जगह वो जाते हैं फॉर बेटर शेल्टरिंग की वजह से, ताकि उन्हें सुरक्षा या रहने का जो शेल्टर है वो बेहतर मिल सके। जहाँ रह रहे हैं वहाँ पे वो शेल्टरिंग नहीं है, ठीक है।
थर्ड जो है, third purpose of the locomotion is protection of their predators. तो प्रीडेटर्स क्या होते हैं भाई? प्रीडेटर्स मतलब होते हैं शिकारी, राइट। जैसे शिकार से, शिकारी से बचने के लिए, ठीक है, शिकारी से बचने के लिए living organism जब एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाते हैं तो वो भी उसका locomotion ही होता है। तो बचने के लिए जब वो जाते हैं तो ऐसा भी हो सकता है कि वो बचने के लिए एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। किससे बचने के लिए? प्रीडेटर मतलब शिकारी से बचने के लिए, ठीक है, या जिसके वो आ, क्या बोलते हैं उसको, जिसके वो आहार बनने वाले हैं, उससे बचने के लिए। जैसे हिरण है ना, किससे बचता है? शेर से बचता है। जब शेर हिरण का पीछा करती है तो वो भागते हुए कहीं दूसरे जगह छिप जाता है, है ना। तो एक जगह से दूसरी जगह शेल्टरिंग करना, सॉरी प्रोटेक्शन करते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट फोर दिख रहा है आपको, in search of new favourable habitat. Habits क्या होते हैं? नेचुरल हैबिटेट्स मतलब जो जहाँ पे रहता है, जो जो इन्वायरमेंट में रहता है, the animals living in their natural surrounding, उसको हैबिटेट कहते हैं। और फेवरेबल मतलब उसके अकॉर्डिंग क्लाइमेटिक कंडीशन, है ना। क्लाइमेटिक कंडीशन क्या होता है बच्चों, जैसे देखो अगर पोलर बियर है तो पोलर बियर को अगर हम रेगिस्तान में रख देते हैं और कैमल्स को अगर हम पोलर रीजन में रख देते हैं तो उनके लिए क्लाइमेटिक कंडीशन क्या हो रहा है, अलग हो जा रहा है ना। तो वो फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशन में वो रहना पसंद करते हैं। तो किसी वजह से जब क्लाइमेट चेंज हो जाता है तो वो अपने फेवरेबल कंडीशन के लिए, ठीक है, फेवरेबल हैबिटेट के लिए नया जगह खोज खोजते हैं, तलाश करते हैं कि वो एक जगह से दूसरे जगह वो अपना फेवरेबल हैबिटेट में पहुँच जाए। और फिफ्थ और इम्पॉर्टेंट जो है वो है फॉर रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन के लिए भी एनिमल्स क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह locomotion करते हैं। तो I hope आप लोगों को ये सारे चीज़ समझ में आए होंगे कि क्या है locomotion और locomotion का पर्पस क्या है। तो एक क्वेश्चन आता है कि locomotion और मूवमेंट इसमें डिफरेंसेस क्या हैं, तो बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। अब बहुत बच्चों का समझ में नहीं आता है कि locomotion क्या हो गया और मूवमेंट क्या हो गया। तो locomotion क्या होता है बच्चों, एक पार्ट बॉडी का होल पार्ट मूव करता है locomotion में, और मूवमेंट में क्या होता है, मूवमेंट में बॉडी का होल पार्ट नहीं, कोई एक पार्ट, ठीक है, मूव करता है, तो उसको हम कहते हैं मूवमेंट। तो चलिए कुछ डिफरेंसेस मैंने लिख के रखे हैं आप लोगों के लिए फ़ायदे के लिए, जिससे आप लोगों को क्लियर हो जाए कि क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, मेन डिफरेंसेस क्या हैं हमारे मूवमेंट और locomotion में।
तो first difference is, as I told you earlier, only, uh, sorry, only part of the whole body moves, not the whole body. इसका मतलब क्या हुआ कि पूरा बॉडी मूव नहीं करता है, एक प्लेस से दूसरे प्लेस में नहीं आता है, होल बॉडी का कोई एक पार्ट मूव करता है। जैसे आप, अ, पेड़ देख लो, है ना, तो पेड़ क्या है, एक जगह खड़ा रहता है, है ना, पेड़ स्टिक टू द कहाँ रहता है, tree are stick to the ground, but जब हवा आती है तो क्या होती है, उनके जो पत्ते हैं या फिर जो ब्रांचेस हैं वो क्या होते हैं, दाएँ से बाएँ, ऊपर नीचे ऐसे मूव करते हैं, है ना। तो इसको हम क्या कहेंगे, मूवमेंट कहेंगे, that is called movement, right. But whole body shifted one place to other, right. आप अपने दोस्तों के साथ घर में हो, घर से आप बिरयानी खाने के लिए किसी दोस्तों के साथ कहीं, अ, रेस्टोरेंट में जा रहे हो, तो पूरे होल बॉडी आपका जा रहा है। आप घर में थे, अभी आप रेस्टोरेंट में हो, तो पूरा बॉडी आपका मूव कर रहा है, है ना। तो इसको कहते हैं, क्या कहते हैं, locomotion. समझ में आया क्या बताया मैंने कि जब पूरा बॉडी नहीं मूव कर रहे, उसके बदले सिर्फ बॉडी का कोई एक पार्ट मूव करता हो। जैसे बैठे-बैठे आप रिमोट चलाते हो, है ना, मोबाइल चलाते हो, तो आपका अंगुली मूव कर रहा है, your finger is working but you are not, right. So वो क्या हो गया, आप बैठे हो सोफे पे और आप मोबाइल चला रहे हो, तो ये क्या हो गया, ये आपका मूवमेंट हो गया, ठीक है। लेकिन आप खाना खाने के लिए या पा-, पानी पीने के लिए फ्रि-, अम, सोफे से उठ के फ्रिज के पास जाते हो, वहाँ से पानी लेते हो, फिर, अ, सोफे पे आते हो, तो वो आपका क्या हो गया, मूवमेंट हो गया, ठीक है, understood. Second point, the movement can occur both plant and animals. So देखिए ये जो मूवमेंट है ये प्लांट में भी हो सकता है, जैसे मैंने अभी example दिया, एनिमल्स में भी हो सकते हैं, ठीक है। प्लांट का मैंने और एनिमल का भी example दिया, राइट। उसी तरह locomotion जो है वो प्लांट में नहीं हो सकता है, जनरली एनिमल्स में होते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ एक्वाटिक प्लांट्स है या कुछ प्लांट्स हैं जिसमें ये I mean locomotion देखने को मिलते हैं, ठीक है। Third one, the movement can occur in any part of the plant और एनिमल बॉडी। जो मूवमेंट होता है वो फिक्स नहीं है कि, अ, एक ही पार्ट में होगा, जैसे हाथ में हो रहे हो हाथ में ही होगा, ठीक है। अ, लोअर पोर्शन पाँव में भी हो सकता है, किसी भी पार्ट में हो सकता है, कोई भी पार्ट हो सकता है, ठीक है। But locomotion occur in the presence of locomotory organ. तो लोकोमोटरी ऑर्गन में ही होता है, जो लोकोमोटरी ऑर्गन है उसी में ही locomotion होता है, ठीक है। और भी बोल सकते हैं कि मूवमेंट के लिए कोई लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं चाहिए, जबकि locomotion के लिए लोकोमोटरी ऑर्गन जरूरी है, तभी उसमें locomotion होगा। तो I hope बच्चों आप लोगों को ये डिफरेंसेस समझ में आए होंगे। Okay, so thanks for the watching, see you again in the next video.